सब्सक्राइब करें channel technical Soni ji and press on bell icon latest technology videos सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Technical Soni Ji में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rpsc के एडमिट कार्ड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि rpsc ने School Lecture के एडमिट कार्ड जो हैं वो वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं, लेकिन काफ़ी जो मेरे दोस्त हैं उनके एक प्रॉब्लम्स आ रही है कि वो उस एडमिट कार्ड को निकाल नहीं पा रहे हैं क्योंकि उनके पास में जो है एप्लीकेशन आईडी नहीं है। तो सिंपली उसके लिए आपको करना क्या है, इस वीडियो को आप पूरा ध्यानपूर्वक देखिए। एडमिट कार्ड निकालने के लिए सबसे पहले आपको rpsc की official website R P S C dot Rajasthan dot government dot in को ओपन करना है। उसके तुरंत बाद में आपके सामने लेफ्ट साइड में ऑप्शन है एडमिट कार्ड लिंक, उसको आपको ओपन करना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपके सामने एक नई डिस्प्ले आ जाएगी। उसमें आपके सामने लिखा हुआ है School Lecturer स्कूल एजुकेशन दो हज़ार अठारह, उसको आपको क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद में जो स्क्रीन आपके सामने आएगी और वहाँ पे अगर आपके पास में एप्लीकेशन आईडी है तो गेट एडमिट कार्ड पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको अपना application number, date of birth और यहाँ पे कैप्चा लगा के गेट एडमिट कार्ड करना है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आपके पास में जो है एप्लीकेशन आईडी नहीं है, तो किस तरह से आप अपना एप्लीकेशन आईडी रिकवर करेंगे, इस वीडियो को देखिए। नीचे जो ऑप्शन है उससे आपको कैंसिल करना है, फिर वापस आपको बैक आना है। बैक आने के तुरंत बाद में आपको यहाँ पे जो लिखा हुआ है लॉगिन ऑप्शन, जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो आपके सामने S S O I D आ जाएगी, लेकिन आपके पास में S S O I D नहीं है। फिर आप इसको बैक करेंगे तो आपके सामने यह बैक नहीं जाएगा, आपके सामने ऐसी ऐसी कोई प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। इसके लिए आपको फिर से ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, फिर से वही प्रक्रिया दोहरानी है और उसके बाद में आपको यहाँ पे व्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। देखिए, जैसे ही आप व्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ये डिस्प्ले आ जाएगी और इसके अंदर यहाँ पे देखिए नीचे की साइड में लिखा है फॉरगेट एप्लीकेशन आईडी। अगर आप अपना एप्लीकेशन आईडी भूल गए हैं तो Forgot एप्लीकेशन आईडी का ऊपर आपको क्लिक करने का है। और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नई विंडो जो है वो प्रदर्शित हो जाएगी। आप देखिए मैं जैसा जैसा कर रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। ये देखिए, इसके बाद में यह जो डिस्प्ले आ जाएगी इसके अंदर आपको यहाँ पे आपके पास में तीन ऑप्शंस हैं, या तो अपना नेम, फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ है, उसके द्वारा आप अपना एप्लीकेशन आईडी जो वह है रिकवर कर सकते हैं, या फिर रिसिप्ट नंबर, या फिर अपना मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ के द्वारा। लेकिन बेसिकली आपके पास में अपना नाम और फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ है तो वो यहाँ पे आपको लगानी है। ये देखिए, जैसे कि इनका नाम लगा दिया, डेट फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ लगा दी। उसके बाद में आपको यहाँ पे जो है नेक्स्ट स्टेप में जो कैप्चा कोड है वो भी आपको यहाँ पे टाइप करने हैं। जैसे ही कैप्चा कोड टाइप करेंगे उसके बाद में गेट एप्लीकेशन आईडी करना है।
विद इन वन सेकेंड के अंदर आपके सामने जो एप्लीकेशन आईडी है वो आपके सामने नीचे आ जाएगी। उसमें जिस सब्जेक्ट से फॉर्म भरा गया है वो भी सामने शो कर देगा और एप्लीकेशन आईडी भी दिखा देगा। यहाँ से आप इसको कॉपी कर लीजिए या फिर कहीं भी आप लिख भी सकते हैं। और फिर वापस से आपको वही प्रक्रिया दोहरानी है जिस तरह से एडमिट कार्ड निकालते हैं, वैसे ही आपको इस ऑप्शंस में जाना है और यहाँ पे गेट एडमिट कार्ड करना है। उसके बाद में यहाँ पे जो मैंने एप्लीकेशन आईडी जो कॉपी किया है वो यहाँ पे आपको टाइप करना है। पेस्ट नहीं हो सकता इसमें क्योंकि वो इसमें अलाउ नहीं है। और यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी, उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ लगाना है, उसके बाद में कैप्चा कोड और उसके तुरंत बाद में गेट एडमिट कार्ड करना है। तो आपके सामने जो है ये एडमिट कार्ड आ जाएगा। ये आप देख सकते हैं, ये एक बहुत ही सिंपल तरीका है। और अगर किसी के पास में जो एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है, अगर वो भी निकालना चाहें तो इस ट्रिक के द्वारा आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो निकाल सकते हैं, जो बहुत ही आसान है। जो ऊपर के ऊपर जो ऑप्शन दे रखा है व्यू एप्लीकेशन, उस पर क्लिक करके और यहाँ पे अपना application I D, date of birth लगा के और अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो भी निकाल सकते हैं। इस प्रक्रिया के दौरान आपको अपना जो S S O I D है उसकी कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आपको मेरे द्वारा बताई गई ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। और हाँ, फिर भी अगर आपके कोई प्रॉब्लम है या फिर आपके कोई सुझाव हैं तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ दोस्तों अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी दोस्तों तक ये न्यूज़ पहुंच सके, क्योंकि एडमिट कार्ड जो हैं वो सारे सब्जेक्ट्स के अपलोड कर दिए हैं। तो किसी की ये प्रॉब्लम नहीं हो कि एप्लीकेशन आईडी नहीं है तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।